नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी UPSSSC की भर्ती लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं और लेखपाल के लिए रिवीजन करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की ये बहुत महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तकें मिल जाएंगी, काफ़ी अच्छी पुस्तकें हैं। यहाँ पर UPSSSC का जो भी सिलेबस है उसके हिसाब से ये पुस्तक तैयार की गई हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये ग्राम समाज एवं ग्राम विकास की पुस्तक है। और भी बहुत सारी पुस्तकें लेखपाल भर्ती की आती हैं, पाँच सेटों में आती हैं, चाहे वो मॉडल पेपर हो, चाहे वो चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, चाहे वो संपूर्ण गाइड हो। यहाँ पर आप लोग ये पूरी लिस्ट देख सकते हैं। अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने कॉन्टैक्ट नंबर और लिंक इत्यादि डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। इन पुस्तकों की एक खासियत है कि इसमें टू द पॉइंट तो दिया ही है, साथ ही इसमें त्रुटियाँ नहीं है, इसलिए आप लोग इन पुस्तकों को देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। और आज जो सबसे पहली सूचना है वो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से खान अधिकारी की भर्ती आ, आ गई है, विज्ञापन आ गया। समाचार पत्रों के माध्यम से इसके बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, खान निरीक्षक परीक्षा 2022 संक्षिप्त विज्ञापन है और इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन चार यानी आज आयोग की जो वेबसाइट है वहां पर विस्तृत रूप से आज दोपहर तक या आज शाम तक आ जाएगा और इसमें संक्षिप्त विज्ञापन दिया गया है और लिखा हुआ कि कहां से आवेदन होगा। कुछ जानकारियां तो दी गई हैं, जैसे ये जो लोक सेवा आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप जाएंगे तो यहीं से आवेदन करेंगे और सारी सारी जानकारी यहीं से मिलेगी। विस्तृत जो नोटिफिकेशन है अभी शाम तक इसी वेबसाइट में मिलेगा। रिक्तियों की अगर हम लोग बात करें तो पचपन रिक्तियां हैं। पोस्ट ये खान निरीक्षक की काफ़ी अच्छी होती है, आप लोग खुद ही समझ सकते हैं क्यों अच्छी होती है। शैक्षिक अर्हता यहाँ पर लिखा है, यहाँ दिया गया है, इसमें स्पेशल योग्यताएं भी हैं कुछ। आयु सीमा देख लीजिए, इक्कीस से लेकर के चालीस साल तक की आयु होनी चाहिए और इसके ऊपर की नहीं। और हालांकि S C S T O B C को जो उत्तर प्रदेश छूट दी जाती है वो भी दी गई है। दिव्यांगजन को पंद्रह साल की छूट दी गई है। आवेदन कब से शुरू हो रहा है उसके बारे में जानकारी दी गई है। चार जून से आवेदन शुरू हो जाएंगे और यहाँ पर एक जुलाई शुल्क, ऑनलाइन शुल्क जमा करने की जो है लास्ट डेट और चार जुलाई लास्ट डेट है। तो ये आवेदन ये जो है आप इसे देख सकते हैं। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के लिए एक सूचना और है आज के समाचार पत्रों में कि चिकित्सा अधिकारी के दो सौ छप्पन पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू आठ तारीख से शुरू हो गए हैं और इसके लिए विस्तृत जो कार्यक्रम है वो जारी कर दिया गया है। यहाँ पर तारीख भी बताई गई है, चौदह, पंद्रह, सोलह, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस एवं पच्चीस जून को असिस्टेंट प्रोफेसर बायोकेमिस्ट्री के पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू 10 जून को आयोजित किया जाएगा। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी प्री की परीक्षा जो है कल है, यहाँ पर लिखा हुआ है और उसके लिए आईएएस छह आईएएस निगरानी करेंगे। अगली सूचना यूपी ट्रिपल एस पीईटी को लेकर के है। लिखा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 के लिए आवेदन प्रक्रिया इसी महीने शुरू होने की संभावना है। आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद सितंबर में यूपी ट्रिपल एस पीईटी का आयोजन सितंबर में किया जाएगा। तो इसका जो विज्ञापन है वो पीईटी का इसी महीने आना है और बहुत जल्दी इसका जो विज्ञापन वो आपको देखने को मिलेगा। सूचनाएं अभी और भी हैं, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं पीएम से प्राथमिक में बीएड को बचाने की गुहार। बीएड के लिए इस समय संकट की घड़ी है और कई हाईकोर्ट ने, कई राज्यों के हाईकोर्ट ने बीएड को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर कर दिया है। उत्तर प्रदेश में भी जो बीएड के जो टीईटी के जो छात्र हैं उनकी मार्कशीट रोक दी गई है, उनका जो परिणाम है वो रोक दिया गया है और जोधपुर राजस्थान के हाईकोर्ट ने तो बाहर ही कर दिया है बीएड को प्राथमिक में। मामला सुप्रीम कोर्ट में है सर, और सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार से गुहार लगाई है छात्रों ने कि बीएड को बचाने के लिए हर संभव प्रयास किया जाए, चाहे वो मानव संसाधन विकास मंत्रालय हो, चाहे वो एनसीटीई के माध्यम से हो या केंद्र सरकार, भारत सरकार खुद। इसके लिए आज विद्यार्थी 4 जून को यहाँ पर एक बड़ा ट्विटर अभियान करने जा रहे हैं। जो भी बीएड के छात्र हों और चाहते हो कि बीएड बना रहे प्राथमिक में किसी तरीके से, तो आज का ये हैशटैग है मोदी जी अंडर स्कोर बी एड अंडर स्कोर को अंडर स्कोर न्याय अंडर स्कोर दिलाओ। कुछ नहीं है, मोदी जी बीएड को न्याय दिलाओ और हर शब्द में यहाँ पर अंडर स्कोर लगा देना है और यहाँ पर हैश। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि ये रुके, जो 28 जून का जो गजट है, जो जिसको अवैध घोषित कर दिया था जोधपुर के हाईकोर्ट की डबल बेंच ने, उस गजट को अगर आप लोग बचाना चाहते हो तो इस ट्वीट को ज़्यादा से ज़्यादा आज बीएड के जो छात्र हैं, 30 लाख 40 लाख जो छात्र हैं, वो सभी छात्र आज ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट कर सकते हैं। यूपी बीएड छात्र संघ लीगल टीम ने ये लिखा हुआ है और लिखा है प्रधान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, कांग्रेस शासित प्रदेश राज्य राज्य ने एक करोड़ से अधिक बीएड को बर्बाद कर दिया। ये सब चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई पूरा पूरा ये पूरी कहानी, राम कहानी जो मैंने आपको बताई है वो सब यहाँ पर लिखी हुई है और इसके बारे में सुनवाई होनी है। चूंकि अगले महीने 14 जुलाई को इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो टीईटी रुका, रुका हुआ मार्कशीट और 19 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में एनसीटीई और एमएचआरडी बीएड की पैरवी करवाएं। अगली कुछ सूचनाएं जो हैं वो टीजीटी और पीजीटी को लेकर के हैं। एक बार फिर से बता दूं कि बहुत सारे ऐसे छात्र हैं चैनल में जो रोज़ वीडियो देखते हैं मगर लाइक भी नहीं करते और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो नुकसान आपका ही है। आपसे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण सूचना छूट जाएंगी अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दिया करें। और छात्र जो है वीडियो अगर अच्छा लगे, आपको काम का हो तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करें। यहाँ पर लिखा तदर्थ शिक्षकों के रिक्त पदों पर तत्काल जारी हो अधियाचन। प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रबंधकों द्वारा अवैधानिक तरीकों से रखे गए तदर्थ शिक्षकों की सुप्रीम कोर्ट द्वारा सेवाएं खत्म करने का आदेश कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार द्वारा अवहेलना करने का आरोप युवा मंच ने लगाया है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिख करके युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने तदर्थ शिक्षकों के मामले में सुप्रीम कोर्ट के पारित आदेश की अवहेलना करने पर गहरी नाराजगी जताई है। उन्होंने तत्काल तदर्थ के पदों पर अधियाचन जारी करने की मांग की है और अनिल सिंह ने बताया है कि रविवार सलोरी में छात्रों से प्रदेश में बेरोजगारी के मुद्दे पर शुरू हो रहे संवाद में प्राथमिक विद्यालयों व माध्यमिक विद्यालयों में सभी रिक्त पदों को भरने के मुद्दे को मजबूती से उठाया जाएगा। वहीं पर तदर्थ को लेकर के कुछ और भी सूचनाएं, जैसे जो भर्ती हुई थी TGT PGT 2021, उसमें बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो तदर्थ शिक्षकों की जगह पर नियुक्त हो गए थे, जो तदर्थ शिक्षक फेल हो गए थे, लेकिन उन छात्रों को नियुक्ति नहीं दी जा रही है। उसको लेकर के यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रवक्ता संवर्ग पीजीटी TGT 2021 में तदर्थ शिक्षकों के पद पर चयनित हुए कई शिक्षक सात महीने बाद भी नियुक्ति की प्रतीक्षा में हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर वर्ष 2021 की परीक्षा कराने के बाद पैनल आवंटित किया था, लेकिन तदर्थ शिक्षकों वाले पदों पर नियुक्ति अभी तक पूरी नहीं हो पाई। यानी कि जितने के जितने तदर्थ शिक्षक हैं सब के सब अभी भी जमे हुए हैं। कल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि उत्तर प्रदेश में निवेश हो रहा है और जिससे युवाओं को बहुत ज़्यादा रोजगार मिल रहा है और आगे भी मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि 1400 से अधिक योजनाओं में डाटा, IT, कृषि, हथकरघा, एम एस एम ई आदि परियोजनाओं में 5 लाख प्रत्यक्ष रोजगार मिलेंगे और 20 लाख अप्रत्यक्ष रोजगार मुहैया करवाए जाएंगे। सोशल मीडिया में मैं एक चर्चाएं थी कि जब मुख्यमंत्री ने बताया था कि उत्तर प्रदेश में जो बेरोजगारी दर है वो घट गया है और उसको लेकर के कल लगातार सीएम को ट्रोल करते रहे हैं। अगली जो सूचना है वो अड़सठ सौ पदों पर भर्ती का शासनादेश तलब उनहत्तर हजार चार शिक्षक भर्ती में विद्यार्थियों ने आरक्षण घोटाले का आरोप लगाया था। सरकार ने उसके बाद उनहत्तर हजार जब भर्ती दो तीन चरणों में पूरी हो गई, सरकार ने फिर से अड़सठ सौ की एक नई सूची जारी कर दी। इसको लेकर के विद्यार्थी कोर्ट चले गए, जो दूसरे विद्यार्थी थे कि आखिरकार ये किस तरीके से सूची जारी कर दी गई बिना विज्ञापन के और ये नए पद कहाँ से आए हैं। इसको लेकर के सरकार ने कुछ जवाब भी दिया है कि ये नए पद जो है वो अड़सठ हज़ार पाँच सौ के नहीं है और बहुत सारी बातें चल रही हैं, मामला कोर्ट में है। लेकिन इस शासनादेश को अब तलब कर लिया गया है और यह शासनादेश चूंकि जारी नहीं किया गया था, गुप्त रूप से शासनादेश बनाया गया था और सीधे सीधे सूची जारी कर दी गई थी, किसी को भी नहीं पता था किस तरीके से कितने लोगों को चयनित किया गया है। लिखा, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के मामले में पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को जारी उस शासनादेश को तलब किया है जिसके जरिए पिछड़ा वर्ग के अड़सठ सौ अतिरिक्त अभ्यर्थियों की नियुक्ति की गई है। इस शासनादेश को हाईकोर्ट में चुनौती दे दी गई है। यह आदेश न्यायमूर्ति राजीव जोशी ने प्रतीक मिश्रा की याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। और यहाँ पर आगे लिखा है कि याची की अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी ने का कहना है कि शासन ने उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती में अड़सठ सौ अतिरिक्त सहायक अध्यापकों की सूची जारी कर नियुक्त करने का निर्णय लिया है। तो यह शासनादेश कौन है और इस शासनादेश को तलब किया गया है।
यहाँ पर लिखा हुआ है कि 5 जनवरी 2022 को शासनादेश, ये देखिए शासनादेश से आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की जो चयन सूची जारी की गई, लेकिन 5 जनवरी को उस शासनादेश को सार्वजनिक नहीं किया गया था। ये इस पर हाईकोर्ट ने 19 अप्रैल 2022 को सरकार को 5 जनवरी के शासनादेश को पेश करने के निर्देश दिया था, लेकिन कोर्ट के आदेश का अनुपालन नहीं किया गया। इस पर कोर्ट ने अगली सुनवाई पर शासनादेश पेश करने के निर्देश देते हुए ऐसा न होने पर मुख्य सचिव और प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा सहित प्रतिपक्षी 6 जुलाई को उपस्थित करने का आदेश दिया। इसी के लिए विद्यार्थियों ने अभी तीन दिन पहले उत्तर प्रदेश विधानसभा का घेराव भी किया था और परिवर्तन चौक पर एक बड़ा धरना प्रदर्शन किया था, लेकिन जब तक मामला कोर्ट से हल नहीं होगा तब तक ये भर्ती अब पूरी नहीं हो पाएगी, चाहे जितना धरना प्रदर्शन हो। अगर आप लोग आईआईटी में एडमिशन लेना चाहते हैं या एनआईटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जेईई मेंस के लिए यहाँ पर लिखा है दूसरे सत्र की परीक्षा के लिए 30 जून तक आवेदन कर सकते हैं। एनटीए ने जारी की अधिसूचना 21 से लेकर के 30 जुलाई तक होगी संयुक्त प्रवेश परीक्षा। जो विद्यार्थी जेईई मेंस पास करते हैं उसके बाद में जेईई एडवांस देते हैं, जिसके आधार पर आईआईटी के जो विद्यालय है वहां पर एडमिशन होता है और जेईई मेंस के बाद में एनआईटी में एडमिशन होता है। यह हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।